आप देख रहे हैं पब्लिक टाइम्स गुपाल गंज की खास खबर नमस्कार मैं हूं कंचन चलिए बिना दिरी की जानना सुरू करते हैं आज की खास खबरों को विस्तार से गुपाल गंज में अगामी होने वाले दुर्गा पूजा को लेकर शहर के बिविन चौक चौराहों पर बनने वाले पूजा पंडाल को लेकर पूलिस ने पूजा स्मिती के लोगों के साथ एक बैठक की बैठक के दोरान कई महत्तपून विंदूओं पर चर्चा की गई इस दोरान सदर SDPO प्रांजल ने पूजा स्मिती के लोगों से अपील की कि दुर्गा पूजा को लेकर सड़क के किनारे या सड़क के बीच में पंडाल का निर्मान ना करें ताकि लोगों को कोई आवागमन में समस्या ना हो साथ इनों ने कहा कि पूजा को लेकर लाइसेंस प्राप्त कर लें दरसल अगामी स्थापित होने वाले पूजा पंडाल में मादूर्गा की प्रतिमा के स्थापना कर तीन दिनों तक चलने वाले रशहरा मिला की तयारी के पुर्व नगर थाना परिसर में सदर SDPO के अधि साथ ही पूजा पंडाल में आने जाने वाले भक्तों को भी किसी परकार की कोई परिशानी नहीं होती है। पंडाल बनाये जाते हैं उन सभी लोगों के साथ मीटिंग की गई जिसमें उनको आवश्यक दिशानी देश दिया गया और यह बताया गया कि जो है रोड को रोड को देखते हुए पंडाल बनाना है कोई भी पंडाल रोड के ऊपर नहीं बनना चाहिए और जिससे की लोग बहुत सजग हैं और ऐसी घटनाय नहीं और हम लोग इसी में लोगों को यह बताने के लिए यह मीटिंग बुलाई गई थी कि रोड पे लाइट नहीं लगाना है रोड को किसी भी तरीके से अउरुद नहीं करना है ताकि लोगों को आवा गमन में कोई भी तरीकी की दिक्क लोगों से यह भी आग रहे है कि अनुमंडल कार्याले में जाके अपने जो भी वहां पे अपना पंडाल बना रहे हैं उसके तू लाइसेंस जरूर प्राप्त कर लें लाड़ स्पीकर अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो उसका भी लाइसेंस जरूर प्राप्त कर लें और मैंने बताया है जो लोग रोट पर पंडाल बना रहे हैं उनके लिए यही आग रहे है कि रोट पंडाल ना लगाएं और ऐसे जगह पंडाल लगाएं जहां पे लोगों को आने आवा गमन में कोई भी दिक्कत ना हो ट्रैफिक क्या कोई अब रोद न उत्पन करें साथ हाथी हांती गोडा आएंगा शहर में तो दिक्कते इमर्जोंगी ड्रैफिक को तो लोगों से अंगरोध है कि इसमें हांती गोडा का प्रयोग करेंगे और हम लोग बॉनira Mississippi करेंगे और ये जो लाइसेंस जो दिया जाएगा उसकी सदज का उलंगान भी माना चाएगा जखें राज भाशा गौरप पुरुस्कार से सम्मानित किया है राज भाशा विभाग बीदैंगे राज भाश विभाग ने इन में संस्क्रिती खर्म किbb tekrar से संबंदित हिदी में मौलिक पुस्तक लेखन के परशिद आमनों चकार कि दॉक्टर ही को पिछली वर्स प्रकाशित उनकी कला पुष्टक आधुनिक कला अंदोलन पर राज भाषा गौरब पुरुसकार देने की घोशना हुई है इसके लिए डेल लाख रूपे वे प्रशस्ति पत्र एवं सिम्रिती चिन प्राप्थ हुआ श्री जोशी की अनुपस्तिती में ये पुरुसकार उनके पुत्र अनिभाव मिश्र को राज भाषा सम्मेलन में दिया गया बतादे की बहुमुखी प्रतिभा के धनी डॉक्टर योतिष जोसी कट्या प्रखंड के साम दास बगही गाउं के स्वर्गी देवता मिश्र के जेश्ट पूत्र है उनकी प्रारमभिक शिक्षा गाउं से शुरू हुई हत्वा से शनातक की डिगरी लिनी के बाद वे दिल्ली चले गए दिल्ली विश्विध्याले से हिंदी से मे की पढ़ाई करने के बाद जिवाहर नेहरू विश्विध्याले से M. bereits PhD की डिगरी हासिल कर ली कुछ दिनों तक इन्होंने प्रख्यात समालोचक डॉक्टर मनेजर पांडे का भी सानिधय मिला साहित्य, पत्रकारिता, कला, आलोचना और विचार आधी पर बिपुल लेखन के साथ-साथ उन्होंने कवीता और कथा साहित्य में भी उलेखिनी एक कारे किया है उनके दो उपनियास परकाशित हैं, सोन बर्सा, सन 2000, एवं समय की रेथ पर 2030 दोनों ही उपनियास बिहार से कैंद्रित हैं, हिंदी में उनकी 27 मौलिक पुष्तके हैं इनकी इस उपलब्धी से छेत्र के लोगों ने बधाईयां दी हैं बधाई देने वालों में मुख्य रुप से शंभुनाथ दूबेजी, जित्यंद्र दूबे, बिने तीवारी, रविंद्र मिश्र, बियन तीवारी, डॉक्टर अशोक गुपता, दिनेश मिश्र, अशोक मिश्र, इत्यादी लोग शामिल हैं कट्यानगर का इतिहासिक दो दिवस्य महाभीरी अखाडा, मेला गुरुवार की देश राम संपन हो गया कट्यानगर जै शीराम, जै हनुमान की नारू से पूरी तरह से गुझे मान रहा बुधवार की रात सडकों पर कुछ अखाडे का जुलूस खुमता रहा, जिसके पीछे हजारों की संख्या में दर्शक लुफ्त लेते रहे वहीं आरकेष्ट्रा और डीजे पर प्रतिबंध के बावजूत भी अखाडा स्मीतियों द्वारा आरकेष्टा में नर्तिकियों द्वारा जम कर अशलील परदर्शन किया गया कोरोना की बाद से पहली बार भारी शंख्या में लोग अखाडा मेला में पहुँची कर्ट्या के सभी नव अखाडा स्मीति ने अपना अपना अखाडा उठाया गणिनाथ मंदिर, शीम मंदिर, बस एश्टेंड, रेफलार अस्पताल मोड, धर्म शाला मोड सहीत सभी अखाडों का अपना एक अलग ही नजारा था सभी अखाड़े के युवा अपने अपने करता वे कलाबाजी भी दिखा रहे थे इस बार सभी अखाड़े के युवा सदस्यों के द्वारा ऐसी बेवस्था की गई थी कि दूर दराज से आये दर्शकों को कोई परिशानी ना हो कलाकारों की द्वारा बारी-बारी से पुराने गानी से लेकर नए गानों पर प्रदर्शन किया गया तो वहीं भजपूरी असलील गाना भी जम कर पजाया गया बुधुवार की देर राथ से उठया खाडा जुलुस गुरुवार की सुभा तक रंगारंग कारेकरम प्रस्थूत करते रहे वहीं गुरुवार को भी दुपहर के बाद से मेला कायो जन किया गया इस दौरान सभी चौक चौराहों पर पुलिस बलकी तैना आती रही बिगत 26 वर्षों से विश्वास और उत्कृष्टता का प्रतीक Newton Public School नरसरी से आठवी तक हम प्रधान करते हैं बेहतरीन शिक्षा सेवा यहां मिलता है Co-Education CBSE करिकुलम के आधार पर Well-Educated and Disciplined Teachers, Pollution-Free Environment, Music और Dancing की Special Classes Extra-Curricular Activities जैसे Yoga, Karate, Computer, Sports and Games Smart Classes और Well-Equipped Library, बच्चों के लिए Special Fund Classes और अलग-अलग सेक्षिन Newton Public School, R.R. Moore, Gopal Ganj स्वास्थे के प्रती आपकी चिंता अब खत्म हुई लखनव, KGMU के मशहूर डॉक्टर, दॉक्टर इमरान हुसेन खान, हड्डी, नस, जोड, रीड की हड्डी, स्पाइन रोग, स्पेशलिस्ट नवीन तकनीक से घुटने और कुले का जॉइंट रिप्लेस्मेंट और दूरबीन विधी से ओपरेशन एक्सिडेंटल मरीजों के लिए त्वरित इलाज महिलाओं से जुडी सभी समस्याओं का सफल इलाज आज ही आएं और बहतरीन स्वास्थ्य सेवाओं का लाब हुठाएं स्टार एडवांस और्थो और मैटरिटी सेंटर, 24 घंटे, 7 दिन इमर्जेंसी सेवा कमला राय कॉलेज रोड, नियर होटल रालसन, गोपाल गंज सीवान जिले का यूपी और बिहार का मशहूर जिफिसेट एकेडमी में करें सेफटी आफिसर का कोर्स और 5 से 6 महीने में बनें सेफटी आफिसर जी हाँ, जिफिसेट एकेडमी आपको दे रहा है कोर्स के दौरान ही जौब की गारंटी हमारे यहां कोर्स कर रहे छात्रों के लिए अलग से प्लेस्मेंट डिपार्टमेंट की सुविधा उपलब्ध है तो फिर देर किस बात की, हमारा पता है राम राज्यमोड, सोनू सीमेंट स्टोर के पीछे आंदर ढाला के समीप, सीवान मेडिकेर हॉस्पिटल विश्वसनीय और अनुभवी चिकित्सकों के साथ डॉक्टर गुल्रेज आलम, नवजाद शिशु एवं बाल रोग स्पेशलिस्ट डॉक्टर आसिफ रजा, पेट, छाती और हृदय रोग स्पेशलिस्ट अरजंसी सेवाएं 24 गंटे 7 दिन, मेडिकेर हॉस्पिटल, स्थान, थावे रोड, विप्रासी स्कूल के सामने, गोपाल गंज आम से लेकर खास लोगों के लिए खुश खबरी अगर आप भी अपने सपनों का महल बनाना चाहते हैं, तो माव विंध्यवासिनी प्रॉपटी दे रहा है, ये सुनहरा मौका गोरकपूर स्टेशन से महज 5 किलोमीटर की दूरी पर, गोरकपूर एयरपोर्ट से 4 किलोमीटर की दूरी पर, कुसुमी बाजार, गायतरी नगर छावनी स्टेशन से 1 किलोमीटर की दूरी पर, पादरी बाजार, निकट मोहनापूर पादरी बाजार, दहला जंगल, छत्र रेल पुलिस द्वारा संइक तरूप से थामे जक्सन के छेतर अधिकार में पढ़ने वाले रेलवे ट्रेक के आफपास आधिस्थानों पर जन जागरुगता अभियान गुरुवार को चलाया गया बताया जाता है कि जन जागरुगता अभियान वरिष्ट बंडल सुरक्षा आयुक्त वारानसी और सहायक सुरक्षा आयुक्त छप्रा के निर्देश के आलोक में चलाया जा रहा है और पीएफ निरिक्षक देवेंद्र परताप और रेल थानाध्यक्ष असोक कुमार सिंग ने बताया कि श्राती ततो द्वारा रेलवे ट्रेक पर पत्थर लकड़ी आधी रखने को लेकर रेलवे लाइन के समीप पढ़ने वाले फुलवरिया, भटवलिया, नवादा, चंदन तोला आधी गाउं के ग्रामनों को इकठा कर जन जागरुकता भियान चलाया गया, इसके साथ ही उच माधमिक विध्याले में जगरनाथा माजागर इस्ति स्कूल के बच्चों को रेल लाइन पर अनावश्यक रूप से चलने, रेलवे ट्रेक पर पत्थर राधी न इतियादी रेल लाइन पट्री पर दिखाई दे तो तुरंत स्थानिये पुलिस, रेल पुलिस और आरपीएफ को सुचित करें, इस दौरान सुरक्षा हेल्प लाइन नंबर वे पोस्ट का नंबर स्थानिये जन परते निधी, मुखिया वे गणमानने व्यक्तियों में परकों का आदान प्रदान किया गया। जन द्यागरता अभियान के दोरान आरपीएफ और जी आरपी पुलिस मौजूद थे। मौत हो गई। मौत के बाद सौजन लाप्रवाही का अरूप लगाती हुए अस्पताल में हल्ला करने लगे। हल्ला की जनकारी मिलने पर थाना अध्यक्ष धीरच कुमार और स्ची और विभूषन गौरव के साथ ही जन परतीनिधी अस्पताल पहुँचे। हल्ला कर रहे ग्रामनों को समझा बुझा कर मामले को शांत कराया गया। इसके बारे में प्रभारी चिकित्सा पदधिकारी डॉक्टर उइनाश कुमार ने कहा कि जनम के बाद नवजात की सांस नहीं चल रही थी। केवल सरीर में धड़कन थी। जिसको इलाज के लिए सदर स्पताल भे 22 सितंबर से शुरू होने वाले पांच दिवसिये प्लस पोलियो अभ्यान के तहत शुनने से पांच वर्ष तक के बच्चों को पोलियों की खोराज दे कर प्रतिरक्षित करने के लिए वेक्शिनेटरों, आंगन बाड़ी कारे करताओं और आशा कारे करताओं को माझा समु दाईक स्वास्ते केंदर में एक दिवसिये प्रशिक्षन दिया गया, यह है प्रशिक्षन प्रभारी चिकत्सा पदधिकारी डॉक्टर तारिक इब्राहिम के नत्रित में ब्लोक मनीटर अवनिश कुमार द्वारा आयोजेत किया गया, प्रशिक्षन में वैक्सिन वोयल मन के evolve called invitation कि पहचान और पोलीयों की खुदाइंग देने की पर्किरिया सीखाई गई इसमें बताया गया कि पोलीयों के खुराग देने के बाद बच्चों के बाए हाथ की Cane उंगली पर नेल मार्किंग की जाएगी और दिवार पर घर संख्या के साथ तीर का निशान भी लगाया जाएगा इस आउसर पर BMC नविन कुमार, VCM सुनिल कुमार, स्वास्त स्मिती प्रवंधक शिर्धार्त कुमार, अकाउंटेट मुकेश कुमार और कार्याले सहायक रंज स्वासी सेंटर के तहट समहरो आयो जितकर सर्टिक्फिकेट का वितरन किया गया, कारेकरम के शुरुआत मानिने शिक्षा मंतरी बिहार सरकार व्भोर विधान सभासे विधायक सुनिल कुमार ने दिव प्रजलित कर कारेकरम का उद्गाटन किया, साथी बच्चों को सम्हो प्रजल में एवं देश का राष्ट पती बने, साथी उन्होंने बच्चों को कड़ी महनत वे लगन से शिक्षा ग्रहन करने का सुझाओ दिया, वह सरकार द्वारा चलाए जा रहे साथ निष्चे योजना के बारे में जनकारी दी, इस मौके पर नई द्रिष्टी नया सब प्रदीव धनराज ने आगत सभी अतिथियों का स्वागत किया, और अपने संस्था के माध्यन से सरकार की योजना को सफल बनाने में अपनी भूमी का पूरी मांदारी से निभाने की बात कही, मौके पर प्रखंड प्रमुख प्रतिनिधी आनंद मिश्र, भोरे प्रदीप कुमार जैस्वाल, अध्यक्ष अरुन कुमार सिंग वे अन्य गणमानने लोग मोजूद थे। प्रारंभ किया जाएगा, खेतरिय बिजली सप्लाई है, तु नया बिजली सन्यंत्र की स्थापीत किया रहा है, स्वास्ते शिच्छा प्रशाषनिक व्यवस्था से निरंतर सुधार किये जाने की चर्चा मंत्री सुनिल द्वारा किया गया, साथ ही साथ अपने कारेकरता स से बूत स्थर पर सक्रिय रहने एवं पार्टी संगठन को मजबूत बनाने की अपील किये इस अफसर पर नितेंदर राय विकास सिंग बिनोत सिंग जै प्रकाश तिवारी हिर्दया लाल मनोज यादव परवेज आलम रामधनी गोड सचिन तिवारी नस्रुल्ला अंसारी मु कि कोई संतान नहीं थी इसलिए उन्होंने अपने भती जे उजवल कुमार उर्फ आदित्य कुमार को गोद ले लिया था उजवल कुमार के पिता का नाम अनील श्रीवास्तीव है लेकिन एक अन्होनी घट्ना में उजवल कुमार ने एपने चाचा पर चाकू से हमला कर दिया सुत्रों के अनुसार चाची की स्तिति सुरक्षित है और उनका इलाज चल रहा है आनंद कुमार ने उजुवल को अपना बेटा मान कर उसका पालन पोशन किया लेकिन इस दुख्द घटना के बाद उन्हें गंभीर चोटे आई है नौतन थ पूलिस ने उनिंग्रावतार कर न्याले को सौप दिया है गुपाल गज में अला गिलग जगह पर श्राब तसकरों के विरुध हुई कार रिवाही में पूलिस के दुआरा 1645 लीटर श्राब पकड़ी गई इसमें एक तसकर की जहां गिरफतारी हुई तो वहीं एक कार एक सकार्पियों दो बाइक जब्त किया गया इस मामले में पूलिस के दुआरा दी गई जानकारी के अनुसार श्रीपूर थाना अंत्रगत चंता बजार नहर पूल के पास से एक सकार्पियों में लदा 600 लीटर देशी श्राब रामद फुलवरिया थाना अंत्रगत बथुआ बजार टीवी एस एजेंसी के पास से एक बा जादो पूर्थाना अंत्रगत ग्राम खाप मक्सूद पूर्दियरा चेतर में जाड़ी में छिपा कर रखा गया 69 कार्टुन बंटी बबली मात्रा 531 लीटर देशी श्राब ब्रामद एवं विशंबर पूर्थाना अंत्रगत काला मटीहिनिया बांध के पास से एक बाइक पर दो बोरा में 102 लीटर देशी श्राब ब्रामद किया गया अब इन मामलों में पुलिस उत्पाद अधिनियम के तहट कानूनी कैरेवा ही कर रही है तो यह थी आज की खास खबर पब्लिक टाइम्स को पाल गंज की खास खबर में अपना मुल्लेवान समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुभ हो